नमस्कार दोस्तों, C S C V L E help में आपका बहुत बहुत स्वागत है। इस वीडियो में बात करने वाला हूं, मैं बताने वाला हूं आपको कि CSC पोर्टल के माध्यम से यानी डिजिटल सेवा पोर्टल के माध्यम से आप कैसे नेशनल करियर सर्विस पोर्टल पे रजिस्ट्रेशन करेंगे और वहां पे स्टूडेंट को ऐड करेंगे, यानी जो जॉब सीकर हैं, जो जॉब ढूंढ रहे हैं, उनका आप कैसे प्रोफाइल बनाएंगे नेशनल करियर सर्विस पोर्टल पे, वो भी CSC के माध्यम से। तो चलिए शुरू करते हैं। उससे पहले मैं बता दूं, अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया इस रेड बटन पर क्लिक करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और इस बेल के आइकन को भी दबा देता है कि मैं जो भी वीडियो लाऊं उनका नोटिफिकेशन जाता है सीधे आप तक। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, डिजिटल सेवा पोर्टल पे चले जाते हैं, फिर यहाँ पे सर्च में जाके हमें लिखना है नेशनल, ठीक है। नेशनल लिख के जैसे ही सर्च करेंगे यहाँ पे हमारे सामने एक ऑप्शन आ जाएगा नेशनल करियर सर्विस NCS का, ठीक है। हमें इस पर क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे यहाँ पे नेशनल करियर सर्विस का इस तरह से पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पे नीचे रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन मिल जाएगा आपको। आपको सिंपल इस रजिस्ट्रेशन बटन पर क्लिक करना है। अगर आपने डिजिटल सेवा पोर्टल पर लॉगिन नहीं कर रखा है तो आपको आईडी पासवर्ड मांगेगा, यहाँ पे उस आईडी पासवर्ड को आपको दे देना है। फिर कुछ इस तरह का पेज आपके सामने ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आपको जॉब सर्वे करना है, मतलब एन, एन सी एस की वेबसाइट पे जो स्टूडेंट, जो जॉब सीकर अपना प्रोफाइल बनाना चाहते हैं, यहाँ पे आप उनका रजिस्ट्रेशन करेंगे। सबसे पहले नाम है, उसके बाद जेंडर है, तब मैरिटल स्टेटस है, डेट ऑफ बर्थ है, कॉन्टैक्ट डिटेल्स है, ये पूरा पर्सनल प्रोफाइल है। उसके नीचे यहाँ पे करेंट एड्रेस है, परमानेंट एड्रेस है, फिर आपका यूनिक आइडेंटिफिकेशन डिटेल्स है, ठीक है, आधार नंबर वगैरह, बीपीएल है कि नहीं है, ये सारा डिटेल डालना है। फिर आपको फिजिकल एट्रीब्यूट डालना है कि डिसेबिलिटी है कि नहीं है, ठीक है, उसे आपको चूज़ कर लेना है। एजुकेशन डिटेल्स आप यहाँ पे डाल सकते हैं कि कौन सा हाईएस्ट एजुकेशन है आपका, और अगर इसकी हिस्ट्री आप ऐड करना चाहते हैं कि इस साल में क्लास टेंथ पास किया, इस साल में ट्वेल्थ पास किया, तो वहाँ पे आप इस चेकबॉक्स पे क्लिक करके यहाँ पे नीचे उसे ऐड कर सकते हैं, ठीक है। अदर क्वालिफिकेशन के लिए आप यहाँ पे जाके उसे ऐड कर सकते हैं अदर क्वालिफिकेशन में। और मिसलेनियस अगर कुछ अलग से है, लैंग्वेज वगैरह ज़्यादा आता है, एम्प्लॉयमेंट की डिटेल्स है, एक्स सर्विसमैन है, तो वो यहाँ पे डाल सकते हैं आप। एक्सपीरियंस और दूसरे जो करंट अगर कोई एम्प्लॉय है, आप काम कर रहे हैं, तो उसकी डिटेल्स आप यहाँ पे डालेंगे। इसके अलावा तीन और ऑप्शन है। एम्प्लॉयमेंट हिस्ट्री, आपने जो वर्क एक्सपीरियंस है आपका वो आप यहाँ पे टेबल वाइज डाल सकते हैं। अदर स्किल जो भी है आप यहाँ पे डाल सकते हैं। रेफरेंस जो होता है ना, पूछता है कि दो अपने एरिया में जान पहचान के दो तीन बंदों का नाम दो, वो आप देना चाहते हैं तो वो आप यहाँ पे डाल सकते हैं, ठीक है, रेफरेंस के लिए। तो फाइनली फॉर्म फिल करके आपको सबमिट पे क्लिक करना है। जैसे ही सबमिट पे क्लिक करेंगे आपके मेल आईडी पे यहाँ पे आईडी और पासवर्ड चला जाएगा। उस आईडी और पासवर्ड के माध्यम से स्टूडेंट इस पे लॉगिन कर लेंगे एनएससी के पोर्टल पे, एनसीएस के पोर्टल पे, ठीक है। तो चलिए मैं इस फॉर्म को फिल कर लेता हूँ, फिर हम लोग यहाँ से आगे बढ़ेंगे।
अब फाइनली हम यहाँ सबमिट पे क्लिक करेंगे। अब ये प्रोसेसिंग हो रहा है, ये थोड़ा सा टाइम लेगा। अगर कहीं कुछ एरर है, कुछ छूट रहा है तो उसे यहाँ पे आपको मेंशन कर देगा किस जगह को आप फिल करें। उसके बाद आपको सीधे पेमेंट वाले पेज पे लेके चला जाएगा। यहाँ पे फिफ्टीन रुपीज़ की पेमेंट करनी है आपको और वैलेट से बैलेंस कटेगा पाँच रुपये चौंतीस पैसे, ठीक है। तो आपको पेमेंट कर देना है और जैसे ही आप पेमेंट कंप्लीट करेंगे आपको आईडी और पासवर्ड यहाँ पे मिल जाएगा। चलिए मैं पेमेंट कर देना हूँ, देन पे कंटिन्यू। अब यहाँ पे ये देखिए रिसिप्ट जनरेट हो गया फिफ्टीन रुपीज़ के चार्ज के साथ और ये आपको प्रिंट करके रख लेना है, ठीक है। और ये जो कंफर्मेशन मैसेज है, जो मोबाइल नंबर आपने डाला है उस पर भी ये कंफर्मेशन आ चुका है और जो मेल आईडी आपने यहाँ पे मेंशन कर रखा है स्टूडेंट का, उस पर भी ये कंफर्मेशन मेल और मैसेज दोनों ही आ गया है। तो वहाँ से फिर स्टूडेंट आप आप एन एन सी एस के पोर्टल पे जाकर लॉगिन कर देंगे और अपनी प्रोफाइल को कंप्लीट कर लेंगे। यानी कौन से स्कूल से उन्होंने पढ़ा हुआ है, कौन सी डिग्री उन्होंने ली है, कौन से काम उनको आता है, कौन सा काम नहीं आता है, सारी चीज़ें। तो जैसे ही प्रोफाइल जितना ज़्यादा कंप्लीट होगा उतनी ज़्यादा जॉब पाने के चांसेस भी उनकी बढ़ जाएंगी। दोस्तों ये रहा मेरा एक छोटा सा वीडियो कि एन सी एस के पोर्टल पे कैसे आप स्टूडेंट का रजिस्ट्रेशन करेंगे, वो भी सी एस सी पोर्टल के माध्यम से। तो आशा करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा और पसंद आएगा तो प्लीज़ से लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। तब तक के लिए have a nice day. जय हिंद, जय भारत।